नमस्कार आदाब आप देखरें प्रहाड टाइम्स लेकिन मैं अकेले पदियात्रा करके कलेक्टर ओफिस तक जाऊंगा और वहाँ पर हमारे लोग मुनसिपल कमिशनर के खिलाब धरना देंगे या अश्कुल निवेदन देने वाले हो या क्या करने वाले हो निवेदन भी देंगे और इनसे मांग भी की जाएगी कि जो यहाँ पर काम चालू है उसको रुकवाया जाए या आप कर रहे हैं तो उसका पेपर दिया जाए एक्शॉल और मुम्रा का मौल ना खरब किया जाए ये समाजवादी का या MIM का या फिर शुसेना का ये किसी और का मुद्दा निए ये मुद्दा है मिरे मुम्रा शेहर का और इस बात यो नाइंसाफी मुम्रा के साथ यहाँ का लोकल आमदार और यहाँ के कॉर्पोरिटर और T.M.C. कमिशनर कर रहे हैं उसके खिलाफ जो कोई भी आवाज बुलंद करेगा इंशालला हम सब उनके साथ रहेंगे इतनी जादा है तो शहर के लिए बहुत जरूरी है स्लाटर हाउस और उसके लिए हम मांग करेंगे हर तरीके से करेंगे यह मुद्द को हमने पहले उठाए थे और भुगरताल भी किये थे यह ऐसा है कि यह बुद्दा किसी पार्टी का नहीं है यह पूरे मुमरा वासियों का मुद्दा ही है उसके लिए हम पार्टी बेस पे हम नहीं देखना के पार्टी को नहीं हमारा कहना यह है कि जो भी काम हो लीगल तरीके से हमको सलाटर हो जैसे आज बंबे में हुआ कि बखरों को उठा के लेकर गए कल का यह हाल अगर मुमरा में हुआ कि आपको सलाटर होस में ही बगरे जबा करना है या कुर्बानी करना है तो हम कहां लेकर जाएं जो पडियात्रा निकाली दिए थान है केलेक्टर आफिस ते वहां से बढ़ते हुए यहां पे संजे नगर नाके तक बहुच चुकी है और जगा जगा उनका यहां पे सथकार किया जा रहा है संजे नगर पे अचली यह जो मुम्रा का मुद्धा है कब्रस्ता प्रस्तान समशान भूमी और धरम के सब ज़ो उदर जहां पर सब मने अन्तिम भीधी के लिए जो लोग इसके उपर आवाज उठा एं उनको हमारा समर्थन है पुरू नगर सेवक सुधिर भकत मोचुद है सुधिर भए जी सरी के से यहाँ आप एमाएम की जो पद यातरा दी उसमें भी आपने सतकार किया था समाजवादी की भी एक पद यातरा उसमें भी आपका सतकार है क्या कारण है कि आप शेहर के समुद्धे को लेकर आप इनका सतकार करें पार्टी की तरब से ऐसा है कि कल को अगर मैंसी भी भी अगर इस तरह का यातरा पद यातरा निगली तो मैं उसका भी सतकार करूँगा उसकी वज़य है यह कि सिर्फ कबरस्तान का मसला नहीं है मैं मुम्रावालों को इस मसले के अल से बताना चाता हूँ कि सिर्फ कबरस्तान का मसला नहीं है वहाँ पर हिंदू दफन भूमी भी है और वहाँ पर क्रिश्चन समाज का दफन भूमी भी है तो मेरा बुलने का मतलब ऐसा है कि अगर एक बात मैं मुम्रा वालों को आपके जानुब से कहना जाता हूँ कि मुस्लिम समाज के पास कम से कम दो या तीन कबरस्तान है लेकिन क्रिश्चन समाज के पास आज के तारिक में एक भी कबरस्तान नहीं है अगर वो कबरस्तान वहां से हटकर और कहीं चला गया तो उनका क्या होगा और मैं आपको एक बताना चाहता हूँ मुम्रा की मालूमात के लिए कि हमारे में जो बच्चे होते हैं जिनकी शादी नहीं होती है उनको दफनाया जाता है और हमारे हिंदु धरम में भी आईसे कई लोग है जिनको दफनाया जाता है तो उनके लिए भी हमको सोचना चाहिए तो स्रिफ ये मुस्लीम समाज का नहीं है मैं बाई साब को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि स्रिफ ये मुस्लीम समाज का नहीं तो पूरे मुम्रा का इशू लेकर के ये निकले है अगर कल को फिर से एक बार दोराता हूँ अगर करना चाहिए तो मैं उसका स्वागत करूँ कबरस्तान का सबसे बड़ा मसला है जो हाँ मर के सारे मुसल्मान को जाना है अचाहा अमीर हो या गरी ओ या कोई भी हो हर किसी को जाना है यहाँ पर मेने इस तरीके से सुना था कि कबरस्तान जो है वो शिम्ला पाक के उदर दिया जा रहा है कुछ इस तरीके से सुना था तो काफी लोग उस पे महीनत कर रहे है तो फैसल भाई ने उस पर महीनत के एक महीम चलाई है कि हम मुम्रावालों को नौरत्तम में कबरस्तान जब अलोट किया गया है तो उसको नौरत्तम ये दिया जाए हम मुम्रावाले शिमलाबाग इतना दूर कैसा जाएगे न अधिया स्वाचा जूरति को नौरत्तम मिलाबाग अज यहांपे जो समाज उती पार्टी की जो पईदल पढदимо यात्रा थी वो यहांपे ताना ज्री अधिकरे को नों निवीदर दीना जो निवीदित दीना तो किस तरीका कई यहांपे उनका आश्वासन मिला अश्वासन ये दिया गया कि वहां की जो भरनी हो रही है उसे देखकर रुकवाया जाएगा कब रुकवाया जाएगा अब ये टाइम तो नहीं दिया गया लेकिन हमारे इसाब से अगर दो से तीन दिन में अगर भरनी काम नहीं रुखा तो हम आगे गार निन्ने लेंगे अपने अध्यक जी से पूछ के लेकिन आमदार साब जो आपने विदायक है उन्होंने कहा है कि कबरस्तान वही बनेगा कबरस्तान वहाँ पर बनाए लेकिन लीगल तरीके से बनाए है दोनों मार्किट बनाएगे वो भी इलीगल है जिसमें कमिशनर साब हैं या कोहां के आमदार है आपका बोलने का ये मतलब है कि मुमरा में जब जितना विकास हो रहा है सब इलीगल विकास है जो सत्तर रोडों का विकास बोला जा रहा हूँ कहां है सत्तर रोड एक दूसरे से जुड़े हुए है कहीं विकास नजर नहीं आ रहा है विकास दिखाने के लिए आप क्या करोगे भी आपकी पार्टी की दरब से हम विकास दिखाने के लिए ने हमारा भी एक पहली मांग है कि कबरस्तान, सलाटा राउज और समशान भूमी तो हम उसके लिए जो हो सकेगा हम करेंगे झाल